Hi guys, welcome back to another video. आज की वीडियो में हम PRODUCTION POSSIBILITY CURVE यानी पीपीसी के बारे में पढ़ने वाले हैं। इससे पहले इस चैप्टर की एक वीडियो हो चुकी है जिसमें अपन ने central problem of the economy को देखा था, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो जाके पहले देख लेना। आज बात करेंगे यार पीपीसी या PRODUCTION POSSIBILITY CURVE क्या होता है। पहले इसका डायग्राम देखो। अगर हम डायग्राम की बात करते हैं तो पीपीसी का डायग्राम बस ही एक सिंगल लाइन है, मतलब बस इतना सा ही है, ये एक बस लाइन बना दो ये आपका पीपीसी बन गया। तो जिसका डायग्राम इतना आसान है वो कितना ही मुश्किल होगा। तो पीपीसी सबसे आसान टॉपिक है आपकी माइक्रोइकोनॉमिक्स का। तो अपन डेफिनेशन पढ़ते हैं और उसके बाद आगे बात करेंगे। तो पीपीसी क्या है? It is an alternative combination. Alternative combination मतलब अलग अलग कॉम्बिनेशन किस चीज का? Of production of two goods. दो गुड्स को प्रोड्यूस करने के अलग अलग कॉम्बिनेशन। जैसे मैं अगर बात करते हैं, हमारे पास दो गुड हैं, गेहूं और चावल, वीट एंड राइस। तो फॉर एग्जांपल मेरे पास कॉम्बिनेशन ए आ गया कि सर मैं 100 किलो गेहूं उगाऊं और चावल बिल्कुल भी ना उगाऊं, या फिर ऑप्शन नंबर बी आ गया 60 किलो गेहूं उगाऊं और 50 किलो चावल उगा लूं, या फिर ऑप्शन नंबर सी आ गया 30 किलो गेहूं उगाऊं और 80 किलो चावल उगा लूं। तो ये क्या है, मेरे पास अलग अलग कॉम्बिनेशन है। तो पीपीसी क्या करता है, इन सभी कॉम्बिनेशन को एक लाइन पे लाके रख देगा। अब सबसे बड़ा सवाल है कि सर मैं तो कितने भी उगा लूं ना, 100 किलो क्या, मैं तो 5000 किलो उगा लूं। तो यहां पर हमारा एक कॉन्सेप्ट आता है with the given resources and technology. अपन ने पिछली वीडियो में भी ये देखा था कि हमारी इकोनॉमी की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है स्केयर रिसोर्सेज, यानी कि लिमिटेड रिसोर्सेज, जेब में पैसा लिमिटेड है। फॉर एग्जांपल मानते हैं कि हमारे पास 10,000 रुपए PRODUCTION करने के, तो अब क्योंकि हमारे पास रिसोर्सेज लिमिटेड है, टेक्नोलॉजी लिमिटेड है, हम अनलिमिटेड तो सामान बना नहीं सकते। तो हमें क्या करना पड़ेगा, हम एक ऐसा डायग्राम बना रहे हैं जिसके थ्रू हम ये देखते हैं कौन कौन से ऑप्शन हमारे पास अवेलेबल है। यानी अगर इस पीपीसी की बात करूं तो जैसे मान लो हमारे पास 10,000 रुपए, तो मान लेते हैं पॉइंट ए, इस पॉइंट ए पे ये ले लो तुम्हारा वीट और ये लेते हैं हम राइस। अगर पॉइंट ए की बात करें तो पॉइंट ए पे मैं सिर्फ और सिर्फ क्या उगा रहा हूं बेटा, वीट उगा रहा हूं, चावल का PRODUCTION जीरो है। अगर मैं यहां पॉइंट बी पे बात करता हूं तो मैं यहां पर इतना तो उगा रहा हूं वीट और इतना उगा रहा हूं चावल यानी कि राइस। अगर पॉइंट सी पे बात करें तो क्या हो रहा है यहां पर, इतना PRODUCTION हो रहा है वीट का और इतना PRODUCTION हो रहा है राइस का। यानी जो पीपीसी है उसके अलग अलग पॉइंट क्या बताते हैं कि मैं कैसे अलग अलग PRODUCTION कर रहा हूं। पर एक चीज ध्यान में रखनी है कि ये जो पूरी लाइन है ना, इस लाइन पे कोई भी पॉइंट हो वो ये बता रहा है कि आपने पूरे के पूरे 10,000 रुपए खर्च कर दिए, आपकी जेब में एक भी पैसा नहीं बचा है। पॉइंट ए पे जब मैं सिर्फ और सिर्फ गेहूं उगा रहा था तो सारे पैसे गेहूं में लग गए। पॉइंट बी पे जब मैंने थोड़े से चावल उगाए और गेहूं थोड़ा कम कर दिया, कम क्यों करा? क्योंकि मेरे पास पैसे 10,000 ही थे, तो अगर मुझे चावल उगाने हैं तो मुझे थोड़ा सा गेहूं कम करना पड़ेगा। समझ में आ गया? तो पीपीसी की लाइन क्या बताती है, वो सारे कॉम्बिनेशन बताती है कि हम 10,000 रुपए के अंदर कितने कितने तरीके से गेहूं और चावल उगा सकते हैं। समझ में आ गया? अब आगे बढ़ते हैं अजम्पशंस की तरफ। देखो भाई, अजम्पशन का मतलब क्या होता है पहले वो समझ लो। अजम्पशन का मतलब कुछ ऐसी चीजें जिनको हमें मानना पड़ता है। इकोनॉमिक्स में जितने भी आप कानून पढ़ेंगे हर कानून के साथ अजम्पशन लगा हुआ होगा। ये कहता है कि देखो कुछ चीजें ऐसी हैं जो हम मान के चलते हैं कि ये ऐसी ही रहेंगी, क्योंकि अगर इनमें बदलाव आया तो हम डायग्राम नहीं बना सकते। कौन कौन सी चीजें? सबसे पहली चीज जो यहां लिखा हुआ है ना, वही चीज इन्होंने यहां लिख दी। देखो, रिसोर्सेज are given. Given का मतलब हमेशा होता है बेटा कांस्टेंट। तो सर डायरेक्टली कांस्टेंट लिख देते, मैं लिख तो देता, पर अगले में भी कांस्टेंट लिखा है, इसमें भी कांस्टेंट होता तो अच्छा नहीं लगता ना, दोनों में कांस्टेंट कांस्टेंट, तो इसलिए मैंने गिवन लिख दिया। तो पहला अजम्पशन क्या है कि भाई ये मानो कि आपके रिसोर्सेज गिवन है, मतलब आपकी जेब में एक फिक्स अमाउंट का ही पैसा है, आप इससे ज्यादा नहीं जा सकते, कम नहीं जा सकते, ठीक है, क्योंकि अगर ज्यादा चले जाओगे तो फिर तो आप कितना भी बना लो, कमी थोड़ी ना आ रही है, ठीक है, कम चले जाओगे तो डायग्राम ऊपर नीचे हो जाएगा। तो रिसोर्सेज कांस्टेंट है, रिसोर्सेज के जैसे आपकी टेक्नोलॉजी भी क्या है, कांस्टेंट है। तो रिसोर्सेज कांस्टेंट, टेक्नोलॉजी कांस्टेंट, क्योंकि अगर टेक्नोलॉजी किसी चीज की बढ़ जाएगी तो हम उसका ज्यादा PRODUCTION कर सकते हैं। समझ में आ गया ना? कोई चीज अगर टेक्नोलॉजिकली अच्छी हो जाएगी तो मैं कम पैसे में और अच्छा बना सकता हूं उसको, ठीक है। तो इसलिए हम टेक्नोलॉजी को भी मानेंगे कि भाई डायग्राम बनाने के लिए हमें टेक्नोलॉजी को भी सेम अमाउंट में रखना पड़ेगा। और तीसरा, alternative comparison of two good, यानी हम यहां पर दो अलग अलग गुड के बारे में बात कर रहे हैं, आप कोई भी दो गुड ले सकते हो, इसमें कोई बुराई नहीं। समझ में आ गया? अब जैसे सबके अलग अलग नाम होते हैं, आपका भी घर का नाम अलग होगा, स्कूल का नाम अलग होगा, दोस्त कोई और नाम से बुलाते होंगे, उसी तरीके से पीपीसी के भी कुछ और नाम हैं, दो अलग नाम है। एक तो हम बोलते हैं PRODUCTION POSSIBILITY CURVE, एक इसको PRODUCTION POSSIBILITY frontier, मतलब वही है, बस बोलने का तरीका अलग है अपनी अपनी भाषा में।
पीपीएफ भी बोलते हैं, PRODUCTION POSSIBILITY frontier. नाम समझ गए, प्रोडक्शन की पॉसिबिलिटी करने वाला कर्व, एक ऐसा कर्व जो बताता है कैसी कैसी पॉसिबिलिटी हो सकती है। और अगला आता है ट्रांसफॉर्मेशन कर्व। अब इसको ट्रांसफॉर्मेशन कर्व क्यों बोलते हैं ये अपन इस वीडियो के एंड तक समझ जाएंगे कि क्यों इसको बदलाव वाला कर्व बोला जाता है। समझ गए? आगे बढ़ते हैं, पीपीसी से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स को समझते हैं। जैसे मान लो कि हमने एक डायग्राम बनाया पीपीसी का, वाई एक्स ये अपना एक्सिस है और ये हमारा पीपीसी का डायग्राम। थोड़ा बड़ा बन गया डायग्राम तो मैं इसको थोड़ा छोटा कर देता हूं, ये लो भाई, ठीक है, ये आपका आ गया पीपीसी। अब इसको मैं कुछ पॉइंट बना रहा हूं, मतलब समझेंगे। A B D F G, यहां एक पॉइंट बनाते हैं सी और यहां एक पॉइंट बनाते हैं ई। ये मैंने कई सारे पॉइंट बना दिए। तो अब समझते हैं इन पॉइंटों का मतलब क्या होता है। तो पहले तो पकड़ते हैं वो पॉइंट जो कि इस लाइन पे है। तो हमने भी थोड़ी देर पहले समझा था कि पीपीसी की लाइन पे अगर कोई भी पॉइंट है तो उस पॉइंट का सिंपल भाषा में मतलब है कि आपके जितने भी रिसोर्सेज हैं, आपकी जेब में जितना भी पैसा है, पैसा बढ़ा के 10 लाख कर लेते हैं, वो पूरा का पूरा खर्च हो गया। बस फर्क इतना है कि अगर बी पे बात करें तो मैंने वाई गुड इतना बनाया, एक्स इतना बनाया। डी पे बात करें तो क्या हो गया, वाई थोड़ा कम हो गया और एक्स थोड़ा बढ़ गया। बस फर्क इनके प्रोडक्शन के कॉम्बिनेशन में है कि पहले राम और श्याम चले गए, फिर राम ने बोला भाई श्याम को हटा दो, मोहन को लिया, ठीक है, तो क्या हो गया, बस प्रोडक्शन की पॉसिबिलिटी बदली है, इसके अलावा कुछ भी नहीं हुआ है। समझ गए ना? आगे बढ़े तो पीपीसी की लाइन पे अगर कोई भी पॉइंट है तो वो पॉइंट क्या बता रहा है कि आपके पास जितने भी रिसोर्सेज होंगे वो आपने सारे के सारे पूरी तरीके से यूज कर लिए, ठीक है। तो जितने भी रिमेनिंग पॉइंट हैं वो बताते हैं फुल्ली यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेज। अब बात करते हैं इसकी, पॉइंट सी। अब आप सी को समझो कि आपके पास 10 लाख रुपए हैं जो कि यहां पड़े हैं, ये 10 लाख रुपए, ठीक है। आपने इतना ही प्रोडक्शन करा, वाई आप इतना बना रहे हो, एक्स आप इतना बढ़ा रहे हो, तो इसका मतलब क्या है कि आप पूरे 10 लाख यूज ही नहीं कर रहे हो। हो सकता है आपने 4 लाख इस्तेमाल करे हो, हो सकता है आपने 6 लाख इस्तेमाल करे हो, पर ये क्लियर कट दिख रहा है कि भैया आप यहां से ऊपर इधर इधर और प्रोडक्शन कर सकते हो क्योंकि आपके पास अभी और पैसा बाकी है। तो पॉइंट सी जो है वो दिखाता है अंडर यूटिलाइजेशन ऑफ रिसोर्सेस, यानी कि रिसोर्सेस का पूरी तरीके से हमने इस्तेमाल नहीं किया। और दूसरी भाषा में समझे तो हम अभी और प्रोडक्शन कर सकते हैं बिना किसी एक गुड के प्रोडक्शन को कम करे, हम दूसरे को बहुत आराम से बढ़ा सकते हैं या दोनों को ही बढ़ा सकते हैं, क्योंकि अभी आपके पास जो रिसोर्सेस थे, जो पैसा था, वो आपने पूरी तरीके से यूज नहीं किया। समझ गए?
आखिरी पॉइंट समझते हैं, पॉइंट नंबर ई। तो अब देखो ये पीपीसी का कर्व है, ये 10 लाख रुपए बता रहा है। आप चाह रहे हो कि भाई हम ई पे आ जाएं। ई का मतलब क्या हुआ, मैं डायग्राम को थोड़ा सा सुधार देता हूं ताकि आप समझ जाओ एक बार, है ना। देखो इसको मिटा देते हैं, बढ़िया लगेगा मिट के। देखो तो अगर पॉइंट ई की बात करें तो पॉइंट ई कह रहा है कि भैया एक्स का इतना कर लो और वाई का इतना कर लो, यानी कि आपकी जेब में 10 लाख रुपए हैं और आप ये सोच रहे हो कि मैं 25 लाख का खर्चा कर लूं। क्या बिना लोन लिए बिना कुछ करे पॉसिबल है क्या? यानी कि जेब में 10 लाख रुपए लेके आप जा रहे हो कि भाई मैं तो ऑडी मर्सिडीज का शोरूम खोलूंगा, मैं तो जैगुआर की फ्रेंचाइज लूंगा, वो तो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। तो उसी प्रकार से जो पॉइंट ई है ये अभी आपकी क्षमता के हिसाब से पॉसिबल नहीं है, क्योंकि आपकी क्षमता 10 लाख है। हाँ, भविष्य में आपकी क्षमता अगर बढ़ेगी, जैसे हमारी अर्थव्यवस्था है बढ़े जा रही है, बढ़े जा रही है, बढ़े जा रही है, तो एक टाइम ऐसा आएगा जब हम इस क्षमता को पार कर जाएंगे। पर अभी जो रिसोर्सेज हमारे पास अवेलेबल हैं उनके हिसाब से ये नॉन फिजिएबल रीजन है। नॉन फिजिएबल रीजन का मतलब या एक ऐसा रीजन, रीजन मतलब एक ऐसी जगह जो कि नॉन फिजिएबल है, मतलब अभी प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। नॉन फिजिएबल का मतलब क्या होता है? फिजिएबल मतलब होता है पॉसिबल, नॉन फिजिएबल मतलब इम्पॉसिबल। तो अभी के रिसोर्सेज के हिसाब से ये नॉन फिजिएबल या नॉन अटेनेबल रीजन भी बोलते हैं, मतलब आप वहां तक नहीं पहुंच सकते, ये आपकी कैपेसिटी के बियॉन्ड है। समझ में आ गया सबको? तो ये जो लाइन है क्या बता रही है? ये लाइन बता रही है कि मेरी प्रोडक्शन की क्षमता ये लाइन है। अगर मैं इस लाइन से कम हूं यानी सी पे हूं तो मैं अपनी क्षमता का यूटिलाइजेशन नहीं कर रहा हूं। मैं इस लाइन से आगे हूं मतलब ई पे हूं तो मैं इस लाइन के बहुत आगे की बात सोच रहा हूं जो कि अभी मेरी क्षमता में नहीं है। समझ गए? चलो आगे बढ़ते हैं। पीपीसी का शिफ्ट और रोटेशन। अब पहले इन दोनों का मतलब समझो। शिफ्ट का मतलब क्या होता है और रोटेशन का मतलब क्या होता है। जैसे मान लो ये एक ऑब्जेक्ट है, है ना, ये यहां से उठ के यहां चला गया या फिर यहां चला गया, इसको हम बोलते हैं शिफ्ट होना, मतलब अपनी जगह छोड़कर दूसरी जगह चले जाना, पूरा का पूरा उठ के चला जाना। जैसे अभी मैं यहां खड़ा हूं, मैं उठ के यहां चला गया तो ये मेरा शिफ्ट है कि मैं यहां से और यहां चला गया, ये भी मेरा शिफ्ट है। अगर मैं रोटेशन की बात करता हूं तो आपने देखा होगा आपकी घड़ी रोटेट करती है। रोटेट कैसे करती है? ये मान लो कि मेरे पास एक चीज है, अगर इसकी रोटेशन करनी है तो मैं एक कॉमन पॉइंट लेकर इसको यहां से यहां कर दूंगा या फिर यहां कर दूंगा। अगर इस पेन के हिसाब से समझाएं तो देखो ये यहां है, अभी ये यहां चला गया, ये शिफ्ट हो रहा है, पर अगर मैं यूं कर रहा हूं तो ये क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है। तो रोटेट का मतलब होता है कि आपका एक पॉइंट कॉमन है, दूसरे पॉइंट में बदलाव हो रहा है, और शिफ्टिंग का मतलब पूरा का पूरा उठ के दोनों पॉइंट्स आगे पीछे हो गए। तो अब अपन समझते हैं पीपीसी कब शिफ्ट होता है और कब रोटेट होता है। देखो यहां पर, तो फॉर एग्जाम्पल मैंने एक डायग्राम बनाया पीपीसी का, वही अपना OXY, और ये हमारा बहुत बेहतरीन सा डायग्राम बन गया। ठीक है, ये मान लेते हैं ए पॉइंट और ये मान लेते हैं बी पॉइंट। ठीक है, अब बात करते हैं सर शिफ्ट कब होता है। तो शिफ्ट होने का मतलब क्या है कि आप पूरा ही आगे बढ़ गए। तो शिफ्ट कब होगा? जब दोनों गुड्स के रिसोर्सेज में बदलाव आएगा, मतलब दोनों गुड्स के रिसोर्सेज बदल गए, बढ़ गए या कम हो। तो मान लेते हैं रिसोर्सेज या फिर टेक्नोलॉजी, टेक्नोलॉजी भी लिख लेना इसमें। तो मान लेते हैं हमारे दोनों गुड्स की, वीट की और राइस की, इनकी टेक्नोलॉजी अच्छी हो गई। तो टेक्नोलॉजी अच्छी होने की वजह से पर यूनिट कॉस्ट कम आएगी। मतलब जब पहले सामान बनाते हैं तो भाई स्टार्टिंग में महंगा बनता है, फिर जैसे जैसे टेक्नोलॉजी अच्छी होती जाती है वो सामान सस्ता होता जाता है। तो उसी प्रकार से जब हमारी टेक्नोलॉजी बढ़ गई है तो अब क्या हो सकता है, हम ज्यादा PRODUCTION कर सकते हैं। तो मान लेते हैं पहले हम वीट का ए यूनिट बना रहे थे, तो क्योंकि टेक्नोलॉजी बढ़ गई तो हम अब वीट का ए डैश यूनिट बनाएंगे, इतना बढ़ गया। सिमिलरली दोनों के बदले हैं तो मान लेते हैं राइस के भी बदल गए तो हमने इसका भी बढ़ा दिया। तो अब जो नया पीपीसी बनेगा ये कहलाता है शिफ्टिंग ऑफ पीपीसी। जहां ये पुराना पीपीसी मान लेते हैं पीपीसी P1 और ये हो गया P2, ये P1 shift होके P2 पे चला गया, दोनों तरफ से आगे बढ़ गया। इसको हम बोलते हैं शिफ्टिंग ऑफ पीपीसी। और इसका एक नाम और है, इसको बोला जाता है इकोनॉमिक ग्रोथ। इकोनॉमिक ग्रोथ का मतलब आपकी इकोनॉमी जो है, हमारी भारतीय इकोनॉमी जो है, इसकी ग्रोथ हो गई, मतलब PRODUCTION करने की क्षमता या टेक्नोलॉजी की क्षमता और बढ़ गई है। समझ में आ गया, क्लियर हो गया सबको? तो अगर आपका रिसोर्सेज दोनों गुड्स के बढ़ जाते हैं तो ये आगे की तरफ भाग जाएगा, इसको हम बोलते हैं राइटवर्ड मूवमेंट। इको का कोई भी डायग्राम जब वो राइट की तरफ भागता है तो वो बढ़ रहा है, मतलब इंक्रीज हो रहा है, ये हमेशा याद रखना। और अगर लेफ्ट की तरफ आ रहा है तो डिक्रीज हो रहा है। तो जब भी हम अपनी डेफिनेशन में बोलते हैं फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, मतलब हम यहां से यहां की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। ठीक है, तो हमारा पीपीसी आगे बढ़ गया तो मानते क्या है, अच्छी चीज हो गई, इकोनॉमिक ग्रोथ हो गई। ठीक है, अब देखो जरूरी नहीं है कि हर बार आपकी इकोनॉमी की ग्रोथ ही हो, कभी कभी हो सकता है कि इकोनॉमी खराब हो गई हो, कभी कभी हो सकता है कि हमारी PRODUCTION की क्षमता खराब हो गई है या टेक्नोलॉजी पुरानी हो गई है, तो इस वजह से क्या होता है, हमारे रिसोर्सेस कम हो जाते हैं। तो अगर रिसोर्सेस दोनों गुड के कम हो गए तो कैसे बनेगा डायग्राम, इस तरीके से ये बी डैश, ये ए डैश। तो हमारा क्या हो रहा है, इकोनॉमी का डिग्रेडेशन हो रहा है, या हम माने रिसेशन आ रहा है। रिसेशन मतलब कमती आ रही है, कम हो रहा है। समझ में आ गया? तो इकोनॉमिक ग्रोथ जब शिफ्ट राइट में हो, इकोनॉमी का खराब होना जब शिफ्ट लेफ्ट में हो। तो शिफ्टिंग समझ गए जब दोनों गुड्स की। अब बात करते हैं रोटेशन। तो मेरे हिसाब से आप रोटेशन को काफी हद तक अपने आप समझ चुके होंगे, क्योंकि अपन ने जो बोला ना इससे आप समझ तो गए होंगे। चलो देखते हैं आप कितना बेहतर समझे, हम डायग्राम बना के देखेंगे। तो देखो, जब भी रोटेशन की बात आती है तो किसी एक गुड के टेक्नोलॉजी या रिसोर्सेज में बदलाव आ रहा है, दूसरा वहीं की वहीं रुका हुआ है, तब रोटेशन कहलाएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इसको ऐसे लिखूं, X by Y tech increase, तो ये जो अजीब सा अड़भंगा सा लिखा है ना, इसका मतलब क्या है वो समझो। ऐसे लिखा हुआ मिलता है आपको इको में, इसका मतलब है एक्स की टेक्नोलॉजी बढ़ गई है एंड वाई की टेक्नोलॉजी कांस्टेंट है। तो एक्स की टेक्नोलॉजी बढ़ गई, वाई की कांस्टेंट है। वाई कांस्टेंट मतलब इस तरीके से। तो हम क्या मान रहे हैं कि एक्स और अच्छा टेक्नोलॉजी हो गई है, वाई वहीं के वहीं है। तो ये अपना ओरिजिनल डायग्राम है। एक्स की टेक्नोलॉजी बढ़ गई मतलब एक्स और अच्छा हमें दिखने लग गया, मिलने लग गया। तो जब टेक्नोलॉजी बढ़ जाएगी तो हम ज्यादा बना पाएंगे। तो एक्स क्या हो गया, यहां से उठ के कहां आ गया, बी डैश पर आ गया। जबकि वाई जो है उसकी टेक्नोलॉजी बिल्कुल उतनी की उतनी है। तो ये वाई की टेक्नोलॉजी देखो, अब नया डायग्राम कुछ इस प्रकार से बन गया, ठीक है। तो ये कहलाया आपका रोटेशन। कैसे बताएंगे भाई, X by Y tech increase. समझ गए, क्लियर हो गया। अब मुझे बताओ कितने बच्चे जिन्होंने सही प्रेडिक्ट किया था कि यार ऐसा ही बनेगा, अगर सही किया तो मतलब तू पूरा समझ गया इसको, ठीक है। अब देखो इसका अपोजिट मानते हैं, इसको मिटाएं, इसको मिटा के एक बढ़िया सा डायग्राम बनाते हैं, ठीक है। दूसरा केस समझते हैं। दूसरा केस क्या है, X by Y technology decrease, कि एक्स की टेक्नोलॉजी कम हो गई है, वाई की उतनी है। अब क्योंकि वाई की उतनी है तो वाई में चेंज नहीं करेंगे, एक्स की कम कर देते हैं। तो ये जो डायग्राम बन गया, लेफ्ट में रोटेट हो रहा है, ठीक है ना। तो एक्स की कम हो गई यानी बी से बी डैश इस तरफ आ गया और वाई वहीं का वहीं है। समझ गए। दो केस और देखते हैं, मिटाऊं मैं इसको, देखो यहां पर। तो अगला केस क्या मानते हैं, इसका अपोजिट मान लेते हैं, ये हटा देते हैं, ये हटा देते हैं, ये हटा देते हैं, ये हटा देते हैं, और ये नीचे की लाइन तो आप समझ ही गए है ना। देखो इधर, तो हम मानते हैं y by x technology increase, यानी y की टेक्नोलॉजी बढ़ गई, x अपनी जगह पे ही है। तो देखो y की बढ़ गई तो y अच्छा हो गया, राइट में चला गया ऊपर की तरफ, x वहीं के वहीं है। तो आपका डायग्राम कुछ इस तरीके से बन जाएगा, ठीक है जी। ये आ गया आपका दूसरा डायग्राम, ये बता रहा है x अपनी जगह है, y जो है बढ़ गया। आखिरी देख ले, लास्ट वन, देखो तो लास्ट वन आपका कुछ ऐसे बनेगा जहां पर Y by X technology decrease हो गया। समझ गए, क्लियर हो गया, आसान है, इजी है, बहुत सिंपल है। अब मैंने आपको बोला था लास्ट में बताऊंगा कि ये ट्रांसफॉर्मेशन कर्व क्यों कहा जाता है। तो देखो ट्रांसफॉर्मेशन कर्व इसलिए कहा जाता है क्योंकि हम जैसे जैसे ऊपर से नीचे आएंगे हम y को छोड़ते जाएंगे और x का PRODUCTION और करते जाएंगे। यानी कि अगर हमें A point से B point पे आना है तो हमें y का PRODUCTION कम करना पड़ेगा और x का PRODUCTION बढ़ाना पड़ेगा। तो अगर इसको एक भाषा में समझे तो हम कहीं ना कहीं y को x में बदल रहे हैं, इसलिए इसको ट्रांसफॉर्मेशन कर्व कहा जाता है। इसको समझने के लिए अगली वीडियो में हम opportunity cost, marginal opportunity cost ये सब देखेंगे, तो उसको अपन वहीं रखते हैं। अब अंत में लाते हैं आप लोगों के लिए बेहतरीन सा जुगाड़, वो है बालक ये है मेरी नोट्स की पुस्तक, जिसके अंदर हम इसी प्रकार से बहुत आसानी से बहुत सिंपल तरीके से आप लोगों को पढ़ाते हैं। अभी आपको कवर ऐसा दिख रहा होगा, हो सकता है कवर थोड़ा सा बदल जाए भविष्य के अंदर जब भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं। तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, ये आपको अमेज़न पे मिल सकती है, ये आपको हमारे एप्लीकेशन कॉमर्स किंग गौरव जैन पे मिल सकती है। और साथ साथ में अगर कोई कंफ्यूजन है, देखना है सर लैंग्वेज कैसी है, तो इस नंबर पे आप कनेक्ट कर लो। ये कनेक्ट करके आप पहला चैप्टर जो है ना, ये वाला चैप्टर, इसकी लैंग्वेज आप फ्री में मुझसे पीडीएफ ले लेना, ठीक है जी। देख लो, समझ में आए तो लेना और नहीं आए तो पहला चैप्टर फ्री है, जाओ आराम करो, ठीक है जी। तो ये आपको अमेज़न मिल जाएगी, आउट ऑफ स्टॉक अगर मिलती है तो हमारे एप्लीकेशन पे आप पीडीएफ ले सकते हैं या होम डिलीवरी भी मंगा सकते हैं, ठीक है जी। तो चलो मिलते हैं आप लोगों से अगली वीडियो के साथ। टिल then बालकों, keep on watching, good night, bye bye, नमस्कार।